जय माता दी मित्रों, आज के भी प्रश्न का उत्तर मुझे शास्त्रों में लिखित मिल चुकी है। तो चलिए सीधे शास्त्रों में लिखित बातें मैं आप सभी को बताता हूं ताकि आपके मन में जरा से भी शंका ना रहे। ध्यान से सुनिएगा। तो सुनिए, इसमें लिखित है, भगवान को बार-बार याद करते रहने से मन अस्थायी सुखों के आकर्षण और पापों से बचा रह सकता है और अपने जीवन के स्थायी लक्ष्य की याद बनी रह सकती है। उस समय दूषित वासनाओं पे पड़ने से स्वतः भय उत्पन्न होगा और मनुष्य उस पाप कर्म से बच जाएगा जिसके कारण वह बार-बार अपवित्र और मलिन हो रहा है। जी हाँ, अगर आप भगवान को निरंतर याद करते हैं, बार-बार याद करते हैं, तो आपके मन में जो भी गंदे विचार है, होते हैं तो उसे भगवान नष्ट कर देते हैं। साथ ही आपके मन में वो विचार उत्पन्न ही नहीं होती है और आपको उससे भय होने लगता है। तो इसी के लिए भगवान का स्मरण हमेशा करते रहना चाहिए ताकि आप अपने मार्ग से विचलित ना हो, आपका लक्ष्य एकदम सीधा हो, उसमें कोई भी बाधा ना हो। बाकी तो परमात्मा आपके लिए सदा तत्पर हैं और आप उनके लिए तत्पर हैं। बस आपको भगवान के प्रति, देवी देवताओं के प्रति अटूट विश्वास और श्रद्धा की भावना होनी चाहिए। तब देखिए, अगर आपके मन में गलत विचार आ जाए, ऐसा हो ही नहीं सकता है। इसी के लिए कहा जाता है कि भगवान के नाम का स्मरण जब समय मिले तब करते रहना चाहिए। लेकिन आजकल के मनुष्य के पास इतना समय कहाँ, सभी लोग मान के चलिए आज के समय बिजी हो चुके हैं। कोई काम से बिजी है तो कोई मोबाइल में बिजी है तो कोई घूमने में बिजी है। लेकिन फिर भी मैं उन सबसे कहना चाहता हूं कि कुछ समय परमात्मा के लिए अवश्य निकालें, क्योंकि धरती में लाने वाला भी वो है और धरती से ले जाने वाला भी वो है और इस भव के सागर से पार लगाने वाला भी वही परमात्मा है। इसी के लिए परमात्मा की साधना, आराधना, आरती इत्यादि अवश्य करें। इससे आपके जीवन में कभी भी नकारात्मक प्रभाव नहीं, सकारात्मक प्रभाव ही होगा। जैसा आप सोचेंगे ठीक वैसा ही आपके साथ होने लगेगा। अगर ये जानकारी आप सभी को पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जय माता दी।